नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel तैयारी GK पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए करंट अफेयर्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वर्तमान में कौन क्या है 2021 की अपडेटेड वीडियो लाया हूं। दोस्तों इस वीडियो में 50 क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट फैक्ट को जानेंगे। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो इसका सही आंसर है श्री नरेंद्र मोदी जी और ये पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। अच्छे सबको याद रखना है, श्री नरेंद्र मोदी जी ये पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू के लेते हैं, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन हैं? तो इसका सही आंसर है श्री रामनाथ कोविंद जी और ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। श्री रामनाथ कोविंद जी ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। अच्छे सबको ध्यान में रखना है। और दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। श्री रामनाथ कोविंद से पहले भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो इनसे पहले राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे। कौन थे? इनसे पहले राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे। अच्छे सबको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो इसका सही आंसर है श्री वेंकैया नायडू और दोस्तों ये तेरहवें नंबर के हैं। ठीक है, अच्छे सबको याद रखना है, वेंकैया नायडू ये तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर है श्री राजनाथ सिंह। वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के गृह मंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर है श्री अमित शाह। वर्तमान में भारत के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी हैं। ठीक, एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। और इनके पास इसके अलावा एक्स्ट्रा चार्ज भी कुछ है, तो सहकारिता मंत्रालय। ठीक है, याद रखिएगा अच्छे से आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के सड़क परिवहन मंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर है श्री नितिन गडकरी जी। ठीक है, याद रखिएगा अच्छे से। और दोस्तों इनके पास इसके अलावा एक्स्ट्रा चार्ज भी दिया गया है राजमार्ग मंत्रालय का। अच्छे से आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अच्छे से लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के कृषि मंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर है श्री नरेंद्र सिंह तोमर। वर्तमान में भारत के कृषि मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर है डॉक्टर एस जयशंकर।
वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर जी हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के रेल मंत्री कौन हैं? तो वर्तमान में भारत के रेल मंत्री हैं श्री अश्विनी वैष्णव जी। ठीक है, वर्तमान में भारत के रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी हैं। और दोस्तों इनसे पहले भारत के रेल मंत्री कौन थे? तो इनसे पहले भारत के रेल मंत्री थे पीयूष गोयल। याद रखना आपको अच्छे से। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अश्विनी वैष्णव को रेल मंत्री के अलावा संचार मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय इन्हीं के पास है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के कपड़ा मंत्री कौन हैं? तो वर्तमान में भारत के कपड़ा मंत्री हैं श्री पीयूष गोयल जी। ठीक है, सही आंसर है श्री पीयूष गोयल जी। अच्छे सबको याद रखना है। इनसे पहले स्मृति ईरानी थी। इनसे पहले कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी थी, याद रखिएगा अच्छे से आप लोग। और दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट देख लेते हैं। इसके अलावा इन्हें एक्स्ट्रा चार्ज भी दिया गया है। वाणिज्य एवं उद्योग, उपभोक्ता, खाद्य और सार्वजनिक मंत्रालय वितरण। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के आयुष मंत्री कौन हैं? तो सही आंसर है श्री सर्बानंद सोनोवाल। अच्छे सबको याद रखना है। और दोस्तों इसके अलावा इन्हें एक्स्ट्रा चार्ज भी दिया गया है। पतन, पोत परिवहन, जलमार्ग मंत्रालय। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा अच्छे से आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कर लेते हैं। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस कौन बने हैं? तो सही आंसर है विपिन रावत जी। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस विपिन रावत जी बने हैं। ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कर लेते हैं। भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं? और दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे सीएजी हो गया है, यहाँ पे सीजीए रहेगा। ठीक है, आप लोग यहाँ बना लीजिएगा, यहाँ पे सीजीए रहेगा। तो इसका सही आंसर है दीपक दास। भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं? तो ये दीपक दास बने हैं। ठीक है, और दोस्तों चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है सीजीए का, तो सीजीए का फुल फॉर्म होता है controller general of accounts. CGA का full form controller general of accounts. Deepak Das Bharat के पच्चीसवें महानियंत्रक हैं। दीपक दास ने सोमा राय वर्मन की जगह ली है। दीपक दास सोमा राय वर्मन की जगह ली है। ठीक है, अच्छे से लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कर लेते हैं। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? सही आंसर है ओम बिरला। वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हैं Om Birla. Extra point discuss कर लेते हैं। ओम बिरला लोकसभा के सत्रहवें अध्यक्ष हैं। ठीक है, ओम बिरला लोकसभा के सत्रहवें अध्यक्ष हैं। अच्छे से याद रखिएगा आप लोग।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लेते हैं। राज्यसभा के फिर से उपसभापति कौन हुए हैं? सही आंसर है हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के फिर से उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह हुए हैं। ठीक है, याद रखिएगा अच्छे सब लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लेते हैं। भारत के नए नौसेना प्रमुख यानी नेवी चीफ कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है आर हरि कुमार। आर हरि कुमार को नौसेना का प्रमुख बनाया गया है। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। वाइस एडमिरल आर हरि कुमार को नौसेना स्टाफ का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है और ये एडमिरल कमवीर सिंह की जगह लेंगे। ठीक है, और दोस्तों इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नौसेना दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर को। नौसेना नौसेना प्रमुख आर हरि कुमार। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कर लेते हैं। राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी यानी एनसीए के अगले प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है बी बी एस लक्ष्मण। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। Question number eighteen, PTC India limited के नए सीएमडी कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है Rajiv Kumar Mishra. PTC India limited के नए सीएमडी राजीव कुमार मिश्रा को बनाया गया है। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। राजीव कुमार मिश्रा ने दीपक अमिताभ की जगह ली है। राजीव कुमार मिश्रा ने दीपक अमिताभ की जगह ली है। याद रखना अच्छे से आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कर लेते हैं। बीसीसीआई ने किसे टीम इंडिया के नए मुख्य कोच नियुक्त किया है? सही आंसर है राहुल द्रविड़। दोस्तों अब यहाँ बात हुआ है बीसीसीआई का, तो एक्स्ट्रा पॉइंट देख लेते हैं। भारत में क्रिकेट मैच बीसीसीआई रेगुलेट करता है और इसका फुल फॉर्म है board of control for cricket in India. BCCI का full form board of control for cricket in India और इसका स्थापना हुआ था 1928 में। ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। और दोस्तों मुख्यालय है मुंबई में, अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली और सचिव हैं जैसा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कर लेते हैं। फिक्की के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है अरुण चावला। फिक्की के नए महानिदेशक अरुण चावला जी को बनाया गया है। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है दोस्तों फिक्की का, तो फिक्की भारत का सबसे बड़ा और सबसे पुराना व्यापारिक संगठन है। फिक्की का फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry. फिर से मैं बोल देता हूँ, federation of Indian chambers of commerce and industry. इसे हिंदी में बोलते हैं भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ। इसका स्थापना हुआ था 1927 को। मुख्यालय है नई दिल्ली में, अध्यक्ष हैं उदय शंकर और महानिदेशक हैं अरुण चावला। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 21 कर लेते हैं। भारतीय बैंक संघ यानी आईबीए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है अतुल कुमार गोयल। अतुल कुमार गोयल को भारतीय बैंक संघ का नए अध्यक्ष बनाया गया है, याद रखिएगा अच्छे से। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय बैंक संघ आईबीए ने यूके के प्रबंध निदेशक ए को ए के गोयल को संघ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर 22 का लेते हैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी एनसीपीसीआर के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है प्रियंक कानूनगो। प्रियंक कानूनगो को एनसीपीसीआर के फिर से अध्यक्ष बनाया गया है, याद रखिएगा अच्छे से। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 कर लेते हैं। भारत पे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है रजनीश कुमार। भारत पे के नए अध्यक्ष रजनीश कुमार को बनाया गया है। और दोस्तों एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय स्टेट बैंक के पूर्व प्रमुख रजनीश कुमार भारत पे बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा अच्छे से आप लोग। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। और मैं जितना क्वेश्चन करा रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सरकार कौन बने हैं? सही आंसर है अमित खरे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 के लेते हैं। खेल विभाग की नई खेल सचिव कौन बनी है? तो सही आंसर है सुजाता चतुर्वेदी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है संदीप सिंह। भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख संदीप सिंह को बनाया गया है। दोस्तों एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। एयर मार्शल संदीप सिंह भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं, याद रखिएगा अच्छे से आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 कर लेते हैं। सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह को बीएसएफ के नए डीजी बनाया गया है, ठीक है, यानी महानिदेशक। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है दोस्तों बीएसएफ का, तो बीएसएफ का फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसे हिंदी में बोलते हैं सीमा सुरक्षा बल। स्थापना हुआ था 1 दिसंबर 1965 को, मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसका मोटो है जीवन पर्यंत कर्तव्य, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 28 कर लेते हैं। आर्थिक विकास संस्थान यानी आईईजी के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है नंद किशोर सिंह। नंद किशोर सिंह को आर्थिक विकास संस्थान के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है आईईजी, तो आईईजी का फुल फॉर्म क्या है? Institute of economic growth. Hindi में से बोलते हैं आर्थिक विकास संस्थान। हिंदी में क्या बोलते हैं? आर्थिक विकास संस्थान। इंग्लिश में इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ। ठीक है, अच्छे से लोग याद रखिएगा। कुछ यहाँ भी पॉइंट देख लेते हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह को भारतीय विकास संस्थान सोसाइटी के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की जगह पर यह पदभार ग्रहण किया है। ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 कर लेते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह को सीआरपीएफ के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, एक्स्ट्रा पॉइंट देख लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है सीआरपीएफ का, तो सीआरपीएफ का फुल फॉर्म है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। इसे हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। स्थापना हुआ था 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। मुख्यालय है नई दिल्ली में। महानिदेशक हैं कुलदीप सिंह और महानिरीक्षक कौन है? तो पीएस रणविसे। ठीक है, पीएस रणिपसे। अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। और मोटो क्या है इसका? तो इसका मोटो है सेवा और निष्ठा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी कर लेते हैं। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है Aveek Sarkar. Press trust of India के फिर से अध्यक्ष बने हैं Aveek Sarkar. Extra point discuss कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई, तो पीटीआई का फुल फॉर्म है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। ठीक है, और इसका स्थापना हुआ था 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। मुख्यालय है नई दिल्ली में और अध्यक्ष हैं अवीक सरकार। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 कर लेते हैं। भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं? सही आंसर है दीपक दास। अब दोस्तों बात हुआ यहाँ सीजीए का, तो सीजीए का फुल फॉर्म है controller general of accounts. Controller general of accounts. Deepak Das Bharat के 25वें महानियंत्रक बने हैं। ठीक है, दीपक दास ने सोमा बर्मन की जगह ली है। दीपक दास ने सोमा बर्मन की जगह ली है। अच्छे सबको याद रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कर लेते हैं। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? सही आंसर है ओम बिरला। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कर लेते हैं। नासा के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है बिल नेल्सन। नासा के नए अध्यक्ष बने हैं बिल नेल्सन, ठीक है। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। बिल नेल्सन नासा के चौदहवें अध्यक्ष बने हैं। अब दोस्तों यहाँ बात हुआ है नासा का, तो नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. स्थापना हुआ था उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को। मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी। अध्यक्ष हैं बिल नेल्सन और मोटो है for the benefit of all. अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कर लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई गवर्नर कौन है? सही आंसर है शक्तिकांत दास। आरबीआई गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है आरबीआई का, तो आरबीआई का फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। भारत में जितने भी बैंक होते हैं उन्हें आरबीआई रेगुलेट करता है। आरबीआई का स्थापना हुआ था एक अप्रैल 1935 को। मुख्यालय है मुंबई और इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कर लेते हैं। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है doctor Jayalal. Doctor Jayalal IMA के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का लेते हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सही आंसर है डॉक्टर राजीव कुमार। नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार, ठीक है। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ था नीति का, तो नीति का फुल फॉर्म होता है national institution of national institution for transforming India. स्थापना हुआ था एक जनवरी 2015 को। मुख्यालय है नई दिल्ली में। अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी जी, उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार और सीईओ कौन है तो अमिताभ कांत, ठीक है, याद रखिएगा अच्छे से। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कर लेते हैं। नेशनल कैडेट कोर यानी एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है Gurbir Pal Singh. Question number forty five कर लेते हैं। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है प्रदीप कुमार जोशी। प्रदीप कुमार जोशी को यूपीएससी के नए अध्यक्ष बनाया गया है। अब यहाँ बात हुआ है यूपीएससी का, तो यूपीएससी का फुल फॉर्म है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। इसे हिंदी में बोलते हैं संघ लोक सेवा आयोग। स्थापना हुआ था एक अक्टूबर 1926 को। मुख्यालय है नई दिल्ली में। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 46 कर लेते हैं। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी के अध्यक्ष का क्या नाम है? सही आंसर है ब्रजराज शर्मा। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ एसएससी का, तो एसएससी का फुल फॉर्म है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसे हिंदी में बोलते हैं कर्मचारी चयन आयोग और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर 47 कर लेते हैं। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है सोमा मंडल। एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ बात हुआ है सेल का, तो सेल का फुल फॉर्म है steel authority of India limited, इसे हिंदी में बोलते हैं भारतीय इस्पात प्राधिकरण। स्थापना हुआ था 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को, मुख्यालय है नई दिल्ली में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है? सही आंसर है अजय कुमार भल्ला। वर्तमान में भारत के गृह सचिव अजय कुमार भल्ला हैं। क्वेश्चन नंबर 49 कर लेते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के नए महानिदेशक कौन हैं? सही आंसर है एम ए गणपति। अब यहाँ बात हुआ है एनएसजी का, तो एनएसजी का फुल फॉर्म है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, इसे हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। स्थापना कब हुआ था? तो 1986 में। मुख्यालय है नई दिल्ली में। स्थापना 1986 में, मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसका full form national security guard, Hindi में क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। ठीक है, अच्छे सब लोग याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे सब लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कर लेते हैं। केंद्रीय अन्वेषण विभाग यानी सीबीआई के महानिदेशक कौन है? सही आंसर है सुबोध कुमार जायसवाल। अब यहाँ बात हुआ है सीबीआई का, तो सीबीआई का फुल फॉर्म है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, हिंदी में इसे बोलते हैं केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। स्थापना हुआ था 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में, मुख्यालय है नई दिल्ली में। दोस्तों इस वीडियो में मैंने 50 क्वेश्चन को कवर किए हैं और आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। और इसका pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहां डाउनलोड कर लेना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.